सब्सक्राइब करें निफ्टी अनलीजिस फ्रों ट्रेडिंग दॉसरा ट्रेडिंग सेशने इस विक का लास्ट वीक लास्ट मन्थ हमने देखा निफ्टी इंडेश में जो तेजी थी वो इस हफ्ते भी बाइब करा रहती है कल भी गयाप उपन हुआ हाला कि उपर के लेवल पर सस्तेन नहीं कर पा रहा है जो साइकोलाजीकल लेवल है ट्वेल ताउजन का इसके पास पोज गया था लेकिन उसे ब्रेक नहीं कर पाया और कंटिनू तीसरे दिन इसने कल दोजी कैंडल स्टी को मिशन दिखा यह कल का पिक्चर है यानि 4th November after market hour से पिक्चर लिया हुआ है अगर आपने हमारा कल का वीडियो देखा होगा अगर नहीं देखा है तो ऊपर यहां आई बटन में आपको उसके लिंक मिल जाएगी तो कल के प्लान के अकोर्डिंग हमारा ब्रेक आउट लेवल बन रहा था 11, 924 और ब्रेक डाउन लेवल बन रहा था 11,882 तो जैसे कि आप देख रहें यह 10 मिनिट का निफ्टी इंडेक्स का चार्ट है शुरू में तो कोई ट्रेंड नहीं बना क्योंकि जो ब्रेक आउट लेवल था हमारा उसके ऊपर यह उपन हुआ तो गैप ओपन देखने को मिला और उसके बाद थोड़ा सा और भी टूर्ट्स नॉर्ट की तरफ यह मूव और फिर यह साउथ की तरफ यह तो इसके बाद यह 50 यह में के आज़ पास इसने सपोर्ट लिया और फिर एक बार हमारा ब्रेक लाउट लेवल ब्रेक करने के बाद हमारा फॉर्स तरगेट 11,945 यह अचीवड हुआ और अल्मोस सेकेंड टार्गेट भी 11,959 यह अचीवड हुआ था तो कल के आनलीसिस के अकोर्डिंग अगर ट्रेड करते तो अरौं 15 पॉइंट का ट्रेड करने का मौका था और 10 लोट की सबसे अगर ट्रेड करते तो अरौं 11,250 का यहां पर प्रॉफि से उनके लिए मैं बता दू अगर आप जीरो दा अप्स्टॉक्स या फाइप जाहिं तीनों में से कोई एक अकाउंट हमारे पार्टनर रिफरल आईड के अंडर अगर आप उपन करते तो हमारे जो इंट्राडे प्रीमियम मेंबर्शिप है वो आपको एपसुलूटली फ् अगर आप अकाउंट उपन करना चाहते है तो सिंपली आपको इहांपर क्लिक करने के बाद अपेज उपन होगा यहांपर आपका मोबाइल नंबर डालना है ओटी पिडलने और आगे की ओनलें प्रोसेस शुरू हो जाएगी तो जैसा आपका अकाउंट उपन होता है तो हम इस नंबर पर आपको call करना है यह जो नंबर है यह आपर इसके उपर call करना है और आपका client id confirm करना है ताकि हम आपको intraday premium membership में add कर सके और एक offer चल रहा है upstock की तरफ से अब्सक्राइब करते हैं तो नोवेंबर 300 नोवेंबर मंग है इसके लिए अगर आप यह प्रोमो कोड यूज करते हैं तो आपको 300 रुपीज का cashback मिल सकता है तो यह एक offer है upstock की जरफ से नोवेंबर मंग के लिए ठीक है तो यह एक offer के बारे में चलता है global market के हाला देख लेत देख विकली कल अमेरीकी बाद जानास्डाइक और डाव जोन्स दोनों भी फिर से तेजी के साथ बंद हुए तो निशान में बंद हुए यूरोपियन मार्केट भी देखे तो वहाँ पर भी हमें एकल तेजी दिखाई दी हारे निशान में बंद हुए और आज जब एशे पॉइंट्स का जम देखने को मिल रहा है बड़त देखने को मिल रही है और एस जी एकस निफ्टी हलकी सी गिरावाट के साथ इस समय ट्रेड कर रहा है तो वर और लोगल मार्केट्स तो अभी पॉजिटिव संकेत दे रहे चलते है निफ्टी के चार्ट के ऊपर वीकली च का पता रहेगा उसके बाद यह टूइट्स नौड की तरफ और भी हमें मुमें दिखा रहा है लेकिन कल यह जो ट्वेल ताउजन का लेवल ता यह साइकोलोजिकल बैरियर है यहां से यह ब्रेक नहीं हो पाया और यहां पर एक प्रेशर दिखाई दिया निफ्टी ओपन त तो 12,114 को जैसे ही पार करेगा तो हमें और भी निफ्टी इंडेक्स में तेजी होते हुए दिखाई दे सकती है स्ट्रक्चर एक्स्ट्रीम बुलिश है लेकिन यह जो पढ़ाव है दो हर्डल से इसको पार करना कभी ज़रूरी है यह वीगली चार्ट का सेनारियो चलते है डेली चार्ट में अगर आप देखे तो लास्ट तीन दिन से आपर यह निगेटिव नहीं कहेंगे दोजी कैंडल स्टिक कहा पर बन रहा है थोड़ा सा यह हेल्दी नहीं है वीक कैंडल है उपर की तरह बन रहा है हायर आए हायर लो यहां पर फॉर्मेशन दिखाई दे रह तो यहां पर अगर यह करेक्शन आता है तो हम यहां पर फिबोनसी रिट्रेश्मेंट लेवल को ड्रॉब कर सकते हैं यह हाय और इस लो को पकड़ के तो हमें तो फर्स्ट सपोर्ट 11,776 का यहां पर दिखाई दे रहा है अगर यह रिट्रेस होता है यह जो अपसाइड मू करेक्शन आ सकता है लेकिन जो प्री मार्केट मूमेंट होता है उससे मार्केट का फी ऊपर ओपन होता है लेकिन सस्टेन नहीं कर पाता है उपर के लेवल पर और दिन बर एक चौपी एक स्लगिश मू हमें दिखाई दे रहा है तो आज इंट्राडे लेवल क्या हो सकती है यह इडेंटिफाई करते हैं चलते हैं 60 मिनिट के चार्ट में लेवल से इडेंटिफाई करने से पहले यहां पर आरे साइवर्स प्राइज अगर देखें रहे हुआ अगर देखें और देह करेक्शन देखने को मिल सकता है यह सिगनल और कहा यह कहा नहीं जा सकता आलीश कर तो आज के लिए इंट्राडे लेवल्स क्या हो सकते हैं वो देखते हैं कल यहां पर आरली चाट यहां पर यहां पर यह वियरिश हरामी केंडल स्टिक फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है जैसे कि आप इस पिक्चर में देख पार है तो यहां से अगर यह टूर्ड साउथ की तरफ मूव करता है और अगर यह 11,927 का लेवल अगर ब्रेक करता है यह लेवल क्योंकि यहां पर आप देख सकते हैं यह जब साउथ की त सब्सक्राइब करता है तो जो अभी सपोर्ट का काम कर रहा है यह ब्रेक होने दीजिए अगर 927 के नीचे अगर सस्टेन करता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहां पर शॉर्ट पोजिशन बना सकते हैं और तभी हमारा फॉस्ट टार्गेट होगा कल का लो यानि 11,905 यह हमारा फॉस्ट टार्गेट होगा और सेकेंड टार्गेट होगा यहां से 11,876 यह हमारा सेकेंड टार्गेट होगा और अगर टूर्ट नॉर्ट की तरफ अगर यह मूव करता है तो यह जो वियरिश हरामी का फॉर्मेशन हुआ है इसका हाय यानि 11,957 के उपर अगर यह सस् 25 और सेकंड टार्गेट होगा 12000 या हमारा सेकंड टार्गेट होगा अगर गाप अपन होता है तो यहां पर ट्रेड ना लीजिए क्योंकि ऊपर के लेवल्स पे काफी प्रेशर देखने को मिल रहा है बुल्स अपने स्ट्रेंग को खो रहे हैं तो गाप अपन होता है तो शो धालमनागूल सेक्षा है तो यहां प्यो अट्रेग्ण टार्ट था रहा है वे देखना प्रेड प्रेड काफमनाग्ड शर्मिल्स पालमनागूल के बुल्स वर्शिए्ट यहां प्रेड देखने welcome तो श्यूड्ड टार्टन अप्रेटिए्